अग्पांड नमबर फिप्टीन तो देख इसमें कंपांड साइकल एक्जन बनाएं हम अग्जन और यहां पर यह डबल बॉन्ड से वो जुड़ा हुआ है और यह सी अस्त्री और यह सी अस्त्री और यह सी अस्त्री अब बात किया कि नमबर ही कहां से करें मैंने आपको एलिफेटे के अकॉड़िंगी नमबरिंग करना है वन टू थ्री पूर और फाइर और शिक्स तो यहां पर टू और थ्री पर तो यहां लिख देंगे यहां पर यह पर एक double bond भी है यहां लगा दिया और यहां पर यह तू कॉमा थिरी डाई मिथाइल डाई मिथाइल साइकलो साइकलो हैक्स हैक्स और तू और थ्री की बीच में हैं तो तू पर माना जाए आगा डबल वन तू और थ्री है तो तू तू इन इन की अटा दी जाएगी इसमें से और वन और की टॉ तो दीखिए यहां द्यान दीजिए साइकलो हैक्स हैक्स माने सिक्स कारवन हो गए तू इन की अटा देंगे क्योंग इसके बाद अट सब फंक्सन को लगा हुआ है सफिक्स है उसका इन इन वन इन बन आउन तो इसका नाम हो जाए इस तरह से अब देगिए यहां बात लगा और इसकी नमबर इंके तरह से करेंगे। दैखिए इसके यह development यह side chain लगी हुई है तो यह इधर नहीं यह clock बाज होगी 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरह से numbering कर देंगे जो function group पर number है इसको function group को number बन देंगे development को preference देंगे इधर नहीं देंगे तो इसका नाम जो लिखेंगे 5-methyl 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 होगी इसको है cyclo cyclo hex इसको हमोजे cyclo hex cyclo hex हो गया और double bond का 2-3 के बीच में तो 2 पर माना जागा lower पर माना जाता है 2-3 है तो 2 पर माना जागा 2 in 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 की इधर देंगे 1 ns2 क्या होता है amine तो 1 पर है amine तो इसका नाम हो जाएगा 5-methyl 5-methyl है cyclo बाने क्लोज बनना है hex बाने 6 carbon atom है 2-3 के बीच में double bond लगा 2-in और 1 amine बन पर amine इस तरह से ये नाम लिख देते हैं और इसमें alicycle components होते हैं इसमें कुछ फंक्शन गुरूप भी आते हैं साड़ में लगे होते हैं तो इसके लिए मैंने ये लिख दी है 6 हैं देखो तहीं डार्ट CWH लगा है तो थोड़ा इसमें चेंज ने काई है कार्मसिलीक एसट लिख देंगे CH लगा हुआ कार्वलडी हाइड लिख देंगे C1 लगा है कार्वन डाटर लेख देंगे C2C लगा है कार्वनिल क्लोड़ाइड लेख देंगे C1H2 एमाइड गुरूप लगा हुआ तो कार्वॉग्जामाइड लेख देंगे जैसे 17 बता रहा है आपको 17 में हम फिर वोई बना देंगे साइगलो एक्जन बनाएंगे सब से पहले तो दिखो यह साइगलो एक्जन हो गई साइगलो एक्जन में हमने यहां पर CWH बना दिया यह फंक्शन गुरूप हो गया और इसके बाद यहां पर आपने डवल बॉंड लगा दिया है और यहां लग दिया अनो तो अब इसकी नम्मरिंग किदर से करें देखें इदा थिरी नाइट्रो तर फोकस करना थिरी नाइट्रो अगरो कि असाइगलो है एक्स डवल मेंट टूर्टी के बीच में तो इसमें लेगें देंगे तु इन इन की नहीं अटाएंगे क्योंकि यह आप इसकी एकड़न लेकारवसिक आर जिए रहे देंगे करवसिक डर्वाज तर 2 और 3 के बीच में है इन वन करफलिक एसे वाइज दे यह इंतिक लेख़ेंगे 18 तो हम하게 50 लखतेंगे यह या साइगलोपेंट्र पर हमने यहां लगे दिया sion ए म है कि और इसके बाद एमायड गुरुप लगाने के बाद यहां लगा दिया हमने इस पर C2H5 तो एलिसाइकल ले कमपॉंड है तो इसका नाम कैसे लेगी है नम्बरिंग डालेंगे पहले 1, 2, 3, 4 और 5 नम्बरिंग इदर से चलेगी क्योंग यह फंक्षन गुरुप है बन तो इसका नाम बुझाएगा 2-Ethyl 2-Pर-Ethyl है 2-Ethyl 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 Cyclo-Pentene Cyclo Cyclo-Pentene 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 अब C-O-N-S-2 देखिए दर देखो C-O-N-S-2 कहाँ है C-O-N-S-2 के क्या लगा हुआ है 5-N-M-E-R-P-R-C-O-N-S-2 तो इसका नाम लगदे हैं हम Carbocamide लगदेंगे Carbocamide Carbocamide खाली है Alley Cyclic में आएगा बैसे ही यह Amide है Suffixus का Amide है 2-Ethyl 2-P-Ethyl हो गया Cyclo-Pentene Cyclo-Pentene है यह यह और C-O-N-S-2 Carbocamide 1 पर लगदे है 1 लेख दो मदले को कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिना चाहें तो आप 1 लेख सकते हैं लेख दो या बनले को 1 अंडिस्टूड है तो 18 हो गए तो इसमें 21 Component Total या आप इनको याद कर लेते हैं समझे लेते हैं अच्छी तरह से आप कहीं डिफिट नहीं खाएंगे तो इसके बाद 19 19 में Cyclohexene मनाएंगे Cyclohexene और यहां मनें COO C2H5 और यहां पर हम लेख देंगे O मतलब यह कीट ओने के हो गया तो नमबर इन डालेंगे हम जहां से 12345 और 6 इसका नाम लेखेंगे इसका नाम लेखेंगे एस्टर का नाम है अलिफेटिक में आपको रूल बता रखें यह इथाईल है तो ही आप सब सब लेखेंगे इथाईल इथाईल और थिरी कीटो थिरी कीटो या ओक्सो थिरी कीटो ओक्सो साइकलो हेक्जेन साइकलो हेक्जेन साइकलो हेक्जेन है साइकलो हेक्जेन और वन और यह एस्टर है तो एस्टर के लिए मैंने आपको तो यह लेखते हैं कारवक्सी लेट और यह इसका नाम हो जाएगा इस नम्बर कुछ नहीं दिये इथाइल थ्री और या कीटो और कीटो एक बात है साइगलो एक्जेन है और यह सी डबलो ओ एस्टर है तो एक कारवक्सी लेट लेट अब देखिए ट्वंटी में साइगलो पेंटेन बनाएंगे यह साइगलो पेंटेन है और साइगलो पेंटेन में यहां जोड़ देंगे हम सी एच इधर सी एच टू अँग एच टू और सी एच टू थ्री वाद सी एच टू और फिर सी एस्थिरी और इधर लिख देंगे हम सी एस्थिरी तो यह नाम हो जाता है तो अब इसकी साइड चेन यह साइड में लगा हुआ है अब इसकी बात के नमबर के दर से डाले है तो देखिए वण टू थ्री फॉर फाइप लिख जूड़ हुग हो यह दर यह साइड चेन का काम करें यह लाग्यू नम्मर आप हम इदर से यह तो इसके नाम हम गेसा, तू, तू पर यह जुढ़ विज़र है, इसके साइक्लो पैंटाइल, साइक्लो तो हही है, अब पैंटे नहीं होगा, पैंटाइल हो जागा कि यह साइड़ चैन वागी, 2006 पैंटाइल, और यह एलिफाट कमपा जुढ़ा हुआ है, तो हिंट्सेन, थ क्योंकि यह मैन चेन नहीं रही च्यों साइड चेन यह बन जाती है तू साइक्लो पेंटाइल हेक्जेन एलिफेटिक कंपार्ण जुड़ा हुआ है तो दोनों मिक्स हो गई इसमें अब इसका लाश्ट कंपार्ण और मैं बताऊंगो आपको 21 तो यह लाश्ट कंपार्ण है एलिफ साइक्लिक कंपार्ण का तो यह साइक्लो हेक्जेन आएंगे यह साइक्लो हेक्जेन में यहां जी सी एच और इधर सी एच हो और यह बैलेंसी पूरी करने के लिए तो इसका नाम वैसे होगा जो 20 का है नम्बरिंग हम कहां से डालेंगे अब यह जो है यह साइड़ चैन का काम करें तो यह नम्बरिंग होगे अब यहां पर तू साइक्लो तू यह लगा हुआ है साइड़ चैन तू साइक्लो साइक्लो मीन्स बंद लोजड तू साइक्लो और यह हेक्जाइल हो जाएगा जैसे पेंटाल हुआ था यह हेक्जाइल हो जाएगा हेकजान नहीं लखेंगे हेकजान नहीं लखे तो गलत हो जागा कि एकोसाइड्चन ही है 투-cyclo-hexyl prop catal propinas propinas और यहाँ LD heart जोगा है बन पर तो prop halten इसका नाम हो जाएगा 투-cyclo hexile propinal क्योंकि LD heart रूल लग जागा यहांपा यह डारक्ट लगा आता तो CHO में कर्वलडी हाड लिखता है जैसे यहां पर सब पुछ करिए CHO डारक्ट लगा होता तो कर्वलडी हाड लेखते हैं लेकर डारक्ट नहीं है तो इस तरह से यह एलिफाइट एलिसाइकलिक कंपांड को कम्प्लिट हो जाते हैं देगिए मैंने सच्शूर आपको एलिसाइकलिक अलिफैटे का नॉनलिक लिघष पूरा करा दिया ए्रोमेटक पूरा यह सारे नॉमन क्लेचर के वीडियो आप पूरी तरह से देखेंगे और समझें नोट्स बनाएं तो आपको अल इंडिया में तो क्या पूर वर्ड लेवन में आपको डिफिट नहीं दे सकता है आपको बेल कमांड चाहिए और ने केमिस्टी में और अच्छी तरह से समझना है तो नॉमन क्लेचर को जरूर इस्टडी करें नोट्स बनाएं और आपको बेल कमांड होगा थेंक्यू धन्वाद आप आपको चेप्टर बाज पढ़ा जाएगा अब और ने केमिस्टी आपको बहुत आसन लगेगी ठीक है धन्वाद फिन नेक्स वीडियो में फिन मुलाक आपको चाटे आपने